इस वीडियो में देखें दोस्तों प्रोसेसर की सौकेट होती है मदरबोर्ड के उपर इसमें बहुत सारी पीन्स अगर डैमेज है क्यानि ये डैमेज हो कैसे जाती है ये डैमेज फिजिकल टच के कारण हो जाती है यानि आप अगर इस सौकेट को टच करते है या transportation के case में motherboard इधर से उधर transfer करते हैं यानि एक जगा से दूसरे जगा आप parcel करते हैं उसमें भी ये processor की socket जो damage हो जाती है यानि आप देख सकते हैं बहुत सारी pins आपस में damage है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं straight ना होके ये अपने position पर ना होके एक दूसरे से overlap कर रही ह तो इस case में ऐसे motherboard के उपर आप कभी भी अपने processor को attach ना करे नहीं तो आप अपने processor को भी जो है sort करवा बैठेंगे motherboard तो खराब हो गई है इसके अलाबा आप processor जैसे ही attach करेंगे power on करेंगे तो आपकी processor भी जो है sort कर जाएगी खराब हो जाएगी क्यूंकि pins के बीच में ब